नमस्कार मेरे स्वास्थ्य के सहयात्रियों, जिन व्यक्तियों की एंजियोप्लास्टी हो चुकी है या स्टेंट जिनके डल चुके हैं, उन व्यक्तियों का एक भय रहता है, एक डर रहता है कि ये स्टेंट फिर से बंद तो नहीं हो जाएंगे। कई पेशेंट बार बार पूछते हैं कि साहब स्टेंट की लाइफ कितनी होती है, एंजियोप्लास्टी के बाद डाले गए स्टेंट क्यों और किस कारण से बंद हो जाते हैं। आइए इस विषय में विस्तार से चर्चा करते हैं। जब भी आपको स्टेंट डाला जाता है और डॉक्टर आपको कहते हैं कि भाई इस ब्लॉकेज में स्टेंट डलेंगे या एंजियोप्लास्टी होगी, तो बेसिकली जो ब्लॉकेज है उसको फैलाकर उसमें एक धातु का एक नली के सरीखा एक स्टेंट डाल दिया जाता है, जिसे एंजियोप्लास्टी कहते हैं। इस प्रोसेस को एंजियोप्लास्टी कहते हैं। सामान्यतया जितने नंबर ऑफ़ स्टेंट्स बढ़ते हैं, आपको अगर दो ब्लॉकेज, तीन ब्लॉकेज, चार ब्लॉकेज हैं और आपके स्टेंट की संख्या दो, तीन, चार, पाँच, जैसे जैसे स्टेंट की संख्या बढ़ती है, सामान्यतः ऐसा देखा गया है कि उनके फेल्योर रेट्स भी बढ़ते हैं। क्यों? क्योंकि इसका मतलब है कि आपके ब्लॉकेज का जो लोड है वो ज़्यादा है। सामान्यतः जब तीनों नसों में ब्लॉकेज होता है तो बाईपास सर्जरी की सलाह दी जाती है, और अगर ऐसी स्थिति में अपन स्टेंट करवाते हैं, अगर मरीज कहता है कि हमें एंजियोप्लास्टी का ही ऑप्शन चुनना है, तो ऐसी स्थिति में आपके स्टेंट के बंद होने की संभावना बढ़ जाती है। और लंबे समय के फॉलोअप में देखा गया है कि ऐसे मरीजों में वापस से डिजीज़ बढ़ने की, वापस से ब्लॉकेज बन जाने की संभावना ज़्यादा होती है। दूसरा, बहुत सारे मैकेनिकल फैक्टर्स होते हैं, जैसे अगर मान लीजिए कोई ब्लॉकेज बहुत लंबी लेंथ का है, बहुत लंबी दूरी में ब्लॉकेज है, और अगर उसमें एक स्टेंट डालने से वो ब्लॉकेज नहीं खुला तो दो स्टेंट डाले गए या तीन स्टेंट एक सीड में डाले गए। जब स्टेंट की लंबाई बहुत लंबी बढ़ जाती है, कई बार इस कारण से भी वो स्टेंट जल्दी बंद हो जाते हैं, क्योंकि बहुत लंबी डिस्टेंस में स्टेंट डला हुआ है। फिर कई बार जहाँ बाइफर्केशन हो रहा है, जहाँ दो हिस्सों में नसें बट रही हैं और दोनों हिस्सों में ब्लॉकेज है, जहाँ वाई कनेक्शन है और उस जगह दो स्टेंट डाले गए या तीन स्टेंट डाले गए, ऐसी स्थिति में भी फ्लो डायनामिक्स है, जो खून के बहाव का जो तरीका है वो अगर प्रॉपर नहीं है, स्ट्रीमलाइन नहीं है, तो कई बार ये स्टेंट बहुत लंबे नहीं चलते और इनकी लाइफ छोटी होती है, बंद हो जाते हैं। कई बार जब ब्लॉकेज है उसको प्रॉपरली वो खुल नहीं पाए और जहाँ स्टेंट डला है उससे ठीक आगे हल्की सी शोल्डरिंग रह गई, हल्की सी ब्लॉकेज का कुछ पोर्शन रह गया, ऐसे मरीजों में भी वो ब्लॉकेज धीरे धीरे बढ़ते जाते हैं और स्टेंट बंद हो जाते हैं। कई बार स्टेंट जहाँ डला हुआ है उसके आगे कोई और ब्लॉकेज है जो कम क्रिटिकल है या साठ सत्तर परसेंट ब्लॉकेज है और आगे वो बढ़ गया, तो उसकी वजह से भी कई बार जो स्टेंट जो प्रॉक्सिमली डला हुआ है, जो पहले डला हुआ है, वो बंद हो जाने की रिस्क रहता है, वो बंद हो जाने के चांस ज़्यादा रहते हैं। ये तो हुई कुछ टेक्निकल बातें जिन पर सामान्यतः मरीजों का कोई नियंत्रण नहीं होता। ये बात डॉक्टर्स के ही हाथों में होती है कि कितने स्टेंट डालने हैं, कितनी लेंथ का स्टेंट डालना है, क्या स्टेंट प्रॉपरली खुले कि नहीं खुले। लेकिन रोगी के हाथ में, आप लोगों के हाथ में जो बात होती है वो ये होती है कि आप डॉक्टर को मार्गदर्शन देने की या डॉक्टर को के डिसीज़न को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश ना करें। अगर डॉक्टर कह रहे हैं कि एंजियोप्लास्टी बेहतर है तो आप निश्चित रूप से एंजियोप्लास्टी के लिए जाएं, लेकिन अगर डॉक्टर कह रहे हैं कि बाईपास सर्जरी बेहतर है या कोई और ऑप्शन बेहतर है तो आप उस विकल्प को चुनें, ना कि आप फोर्सफुली एंजियोप्लास्टी के लिए जाएं। तो कई बार पेशेंट के ज़्यादा फोर्सफुली इंसिस्ट करने पे, बार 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 अनुरोध करने पे भी डॉक्टर एंजियोप्लास्टी करते हैं और ऐसी स्थिति में कई बार रिजल्ट उतने फ्रूटफुल, उतने लंबे समय तक चलने वाले नहीं होते और स्टेंट जल्दी बंद हो जाते हैं। अगर आपको डायबिटीज़ है, शुगर की बीमारी है और आप क्रोनिक डायबिटिक हैं, लंबे समय से शुगर के पेशेंट रहे हैं, शुगर का फ्लक्चुएशन बहुत ज़्यादा अगर आपका होता है, आप उस रिस्क ग्रुप में आते हैं जिन व्यक्तियों में स्टेंट जल्दी बंद हो जाने की संभावना होती है। तो आपको शुगर का नियंत्रण ज़्यादा बेहतर रखने की आवश्यकता है और मॉनिटरिंग आपको शुगर की नियमित रूप से करते रहनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आपका शुगर अगर नियंत्रण में है, कंट्रोल में है और आप फिर दो चार महीने छः महीने के लिए लापरवाह हो गए और आपने शुगर नापा ही नहीं। आपको निश्चित रूप से एक नियमबद्ध तरीके से शुगर नियमित नापते रहना चाहिए और एक चार्ट मेंटेन करना चाहिए कि आपका शुगर सही नियंत्रण में है और नियमित रूप से डायबिटीज़ के विशेषज्ञों को हर तीन महीने छः महीने पे दिखाते रहना बहुत आवश्यक है ताकि आपका शुगर की वजह से आपके स्टेंट जल्दी बंद ना हो जाए। ठीक इसी तरह अगर आपको हाइपर कोलेस्ट्रोलीमिया है, आपका कोलेस्ट्रॉल, एलडीएल, एचडीएल, ट्राइग्लिसराइड, ये सब चीज़ें अगर बढ़ी रहती हैं तो भी आपको बहुत जागरूक होने की आवश्यकता है। नियमित रूप से जो कोलेस्ट्रॉल कम करने वाली दवाइयाँ हैं उनका सेवन करें और अगर कोलेस्ट्रॉल फिर भी बढ़ा रहता है तो डॉक्टर से तुरंत परामर्श लें, उन दवाओं को में बदलाव करके कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल में लाएं, क्योंकि यह भी एक फैक्टर साबित होता है आपके स्टेंट की लाइफ को कम करने में, उसे जल्दी बंद करने में। ठीक इसी तरह अगर आपका ब्लड प्रेशर अच्छी तरह से कंट्रोल में नहीं है या बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट होता है और अगर आप इसके प्रति लापरवाही दिखाते हैं, दवाई गोली बराबर नहीं लेते, बीपी की मॉनिटरिंग नहीं करते अगर रेगुलरली, तो भी आपको इस बात की संभावना रहती है कि वो स्टेंट जो आपको डले हुए हैं उनकी लाइफ कम हो और वो स्टेंट जल्दी बंद हो जाए।
ना केवल इतना, बल्कि अगर आप सही ढंग से ध्यान न रखें तो बाकी नसों में भी, ना केवल हार्ट की बल्कि किडनी, हाथ पैर की नसों में, दिमाग के नसों में, इनमें भी नए ब्लॉकेज बनने की संभावना रहती है। इसलिए बीपी का भी रेगुलर, बीपी की भी रेगुलर चार्टिंग, रेगुलर मॉनिटरिंग और नियमित रूप से डॉक्टर से परामर्श लेते रहना और एक जगह नोट करते रहना, खुद की जागरूकता बहुत आवश्यक है। खान पान में आपको वो सभी सावधानी रखनी चाहिए जो आपके बीपी को कंट्रोल में रख सके, ताकि आपके स्टेंट की लाइफ लंबी रहे। ठीक इसी तरह अगर आपके हार्ट की पंपिंग कमज़ोर है, अगर जिसे एलवी डिसफंक्शन कहते हैं, हार्ट की पंपिंग अगर कमज़ोर है तो ऐसे व्यक्तियों में भी स्टेंट की लाइफ सामान्यतः कम देखी गई है। इस कारण से अगर आपको हार्ट की पंपिंग कमज़ोर है तो आपको ज़्यादा जागरूक और ज़्यादा सतर्क रहना चाहिए। उन सभी फैक्टर को जो मैंने आपको बताया है या बताने वाला हूँ, उन सभी फैक्टर्स को ध्यान में रखना, उनको नियमित समय पे जांच करते रहना और अपने लक्षणों पे भी ध्यान रखना कि आपको किसी तरह की दिक्कत महसूस हो रही है या नई दिक्कत सामने आ रही है तो तुरंत डॉक्टर से परामर्श करें। तो जिन व्यक्तियों के हार्ट की पंपिंग कमज़ोर है उनको ज़्यादा सतर्क रहने की आवश्यकता है अगर उनकी एंजियोप्लास्टी हुई है तो। ठीक इसी तरह अगर आपकी angiography के समय में डॉक्टर ने आपको बताया कि कैल्शियम की मात्रा बहुत अधिक है या बहुत मशक्क़त करने के बाद आपको स्टेंट डले, या कई बार जो नई पद्धति आई है रोटाब्लेशन, उससे तोड़कर कैल्शियम को फिर स्टेंट डाला गया, ऐसे स्टेंट्स में अगर वो स्टेंट ठीक से एक्सपैंड नहीं हुआ है, ठीक से नहीं बैठा है, तो ऐसे स्टेंट्स के भी बंद हो जाने की संभावना रहती है। वैसे भी जिन मरीजों में कैल्शियम का लोड ज़्यादा होता है उन मरीजों में ब्लॉकेज की टेंडेंसी ज़्यादा होती है और स्टेंट्स के दोबारा बंद हो जाने की संभावना रहती है। तो अगर आपके angiography में डॉक्टर ने आपको बताया हुआ है कि आपके angiography में कैल्शियम का कंटेंट बहुत ज़्यादा है तो आपको सतर्क रहने की आवश्यकता है, ज़्यादा सावधानी रखने की आवश्यकता है। ये जितनी भी आपको मैंने blood pressure, blood sugar, cholesterol, इन सब के ध्यान रखने, नियंत्रण रखने, चार्टिंग करने और डॉक्टर से नियमित परामर्श लेने के बारे में बताया, लेकिन इन सब के अलावा जो सबसे महत्वपूर्ण और लॉन्ग टर्म में, लंबे समय में आपके स्टेंट की लाइफ को बनाए रखने के में जिसका सबसे बड़ा योगदान है वो है आपकी दिनचर्या। सही दिनचर्या को फॉलो करना बहुत ज़रूरी है, जैसे पर्याप्त मात्रा में नींद लेना सात आठ घंटे की, कम से कम पैंतीस चालीस मिनट का वॉक करना, चहलकदमी करना, साइकिलिंग, जॉगिंग, स्विमिंग, इस तरह की फिज़िकल एक्टिविटी करना, अगर आपको डॉक्टर ने मना नहीं किया है और आप शारीरिक रूप से सक्षम हैं तो। नियमित एक्सरसाइज या नियमित व्यायाम हमारे खून की नसों के जो अंदरूनी सरफेस है, जिसे कि हम एंडोथीलियम कहते हैं, उसके स्वास्थ्य में उसका बहुत बड़ा योगदान होता है। उस स्वास्थ्य को ठीक रखने पर ही स्टेंट की लाइफ लंबी रह सकती है। अगर हम एंडोथीलियम के हेल्थ को, एंडोथीलियम के स्वास्थ्य को हेल्दी रखने वाले या स्वास्थ्यपूर्ण रखने के कदम को नहीं उठाएंगे तो हमारा एंडोथेलियम डिजीज्ड होगा, बीमार होगा और नए ब्लॉकेज बनना और स्टेंट में भी ब्लॉकेज बन जाने की संभावना बढ़ती है। अपने तनाव लेवल को कम रखें, खान पान अच्छा रखें, नियमित व्यायाम करें, अच्छी नींद लें। आज की वीडियो में हमने ये जाना कि किन किन कारणों से स्टेंट के जल्दी बंद हो जाने की संभावना होती है, लाइफ स्टेंट की क्यों कम हो जाती है और क्या सावधानियां रखने से हम स्टेंट को मैक्सिमम लाइफ अवेल कर सकते हैं, स्टेंट के साथ ज़्यादा से ज़्यादा एक स्वस्थ जीवन बिता सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपके लिए उपयोगी सिद्ध होगा। फिर मिलेंगे नई स्वास्थ्य यात्रा पर, तब तक के लिए नमस्कार।